महाराष्ट्र के मिर्जा गालिब संजय राउत की हवा तब टाइट हो गई जब ED ने उनकी पत्नी को समन भेजा। तो मेरा नाम है मुस्कान चौरसिया और आप देख रहे हैं द इंडिया इनसाइट। तो चलिए शुरू करते हैं। ShivSena नेता और राज्यसभा सांसद संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत को ED ने PMC bank money laundering case में पूछताछ के लिए 29 दिसंबर को तलब किया है। पत्नी को ED का नोटिस मिलने पर संजय राउत तिलमिला गए हैं। राउत ने सोमवार दोपहर बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्रीय और Bjp नेताओं पर जमकर हमला बोला। राउत ने केंद्र को चेतावनी देते हुए कहा कि वह इस तरह की चीजों से डरने वाले नहीं हैं। उन्होंने कहा कि उनकी पत्नी वर्षा राउत के नाम पर सियासी विरोध की वजह से समन भेजा गया है। संजय राउत ने कहा कि मुझसे पंगा मत लेना, मैं नंगा आदमी हूं और शिवसैनिक हूं। ShivSena नेता ने कहा कि मेरे पास Bjp की पूरी फाइल है, अगर उसे निकाला तो आपको देश से छोड़कर भागना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि ED केंद्र सरकार के इशारे पर काम कर रही है। राउत ने कहा कि हम कानून का पालन करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए संजय राउत ने कहा, इस देश में Bjp में ऐसे बड़े-बड़े सूरमा बैठे हैं, अगर मैं उनके परिवार तक पहुंचा तो आपको देश छोड़कर भागना पड़ेगा। Bjp नेताओं के इतने नाम है कि पांच साल ED को काम करना पड़ेगा। राउत ने कहा कि यह सब राजनीति से प्रेरित है। दस साल पुराना एक केस ED से निकाला है। हम मिडिल क्लास लोग हैं, मेरी पत्नी एक शिक्षिका है, उसने अपने दोस्त से 10 साल पहले 50 लाख रुपए का कर्ज लिया था। इसमें ED और Bjp को क्या तकलीफ है? उन्होंने कहा कि मेरे पास एक साल से Bjp के परिवार के कुछ लोग आ रहे हैं, वो बार-बार मुझसे यह कहने की कोशिश करते हैं कि ये सरकार हम किसी भी हालत में गिराने वाले हैं। हमारे पास केंद्र की सत्ता है, ED, सीबीआई और इनकम टैक्स हैं। बता दें कि ED ने ShivSena सांसद संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत को PMC bank मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के लिए 29 दिसंबर को तलब किया। वर्षा राउत को मुंबई में केंद्रीय एजेंसी के समक्ष पेश होने के लिए कहा गया है। यह उनको पेश होने के लिए जारी तीसरा समन है। इससे पहले वह दो बार स्वास्थ्य आधार पर एजेंसी के समक्ष पेश नहीं हुई हैं। पूछताछ के लिए उन्हें समन मनी लॉन्ड्रिंग रोकथाम कानून के प्रावधान, प्रावधानों के तहत जारी किया गया है। अब यह देखना है कि मिर्जा गालिब की पत्नी ED ऑफिस में हाजिरी लगाती है कि नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।